हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? आई होप कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम कक्षा छः, सात और आठ की एक्टिविटी शीट को सॉल्व करेंगे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। टॉपिक है गणतंत्र दिवस। आपने 26 जनवरी के परेड को कल टीवी पर देखा होगा या उसके बारे में सुना होगा। हमारे देश का संविधान 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था। इसी खुशी को हम हर साल गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं। भारत का संविधान बनाने में दो साल ग्यारह महीने व अट्ठारह दिन का, का समय लगा था। पूरे देश में गणतंत्र दिवस के उपलक्ष्य में अनेक कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं, जैसे कि आप पिक्चर में देख सकते हैं। इस दिन राष्ट्रपति द्वारा हमारा राष्ट्रीय ध्वज फहराया जाता है। इस दिन दिल्ली के राजपथ पर बहुत बड़े समारोह का आयोजन किया जाता है। अब यहाँ पर इस लेख के आधार पर बताएं, हम गणतंत्र दिवस क्यों मनाते हैं? तो बच्चों आंसर है, हमारे देश का संविधान 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था। हम इस खुशी में हर साल गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं। अब क्वेश्चन है, आप अपने देश के लिए क्या करना चाहेंगे? तो बच्चों और क्यों, कोई एक बात लिखिए। तो बच्चों आंसर है, मैं देश के लिए बड़े होकर सिपाही बनना चाहूँगा क्योंकि अपने देश की सेवा करना चाहता हूँ। अब बच्चों यहाँ पर है, निम्नलिखित शब्दों को शामिल करते हुए एक छोटी सी कहानी लिखें और अपने शिक्षक या शिक्षिका अभिभावक को दिखाएं तथा उन्हें सुनाएं। तो यहाँ पर शब्द हैं विद्यालय, बच्चे, झंडा, देशभक्ति, शपथ, खुशी, सम्मान। तो बच्चों आप इन शब्दों का प्रयोग करके कोई भी एक कहानी सुनाएंगे। तो यहाँ पर बच्चों कहानी जैसे कि 26 जनवरी का दिन था। विद्यालय में सभी बच्चे गणतंत्र दिवस की तैयारियों में लगे हुए थे। तैयारियों को पूरा करते ही समारोह शुरू हुआ। समारोह में बच्चों ने देशभक्ति पर भाषण व गीत सुनाए तथा शपथ ली। रोहन ने भाषण में बताया कि हमारे देश का संविधान 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था। इसी खुशी में हम हर साल गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं। तभी देश के सम्मान में झंडा फहराया गया तथा राष्ट्रगान गाया गया। उसके बाद सभी बच्चों ने अनेक प्रकार के कार्यक्रम आयोजित किए तथा तथा खूब खुशी के साथ इस आयोजन को संपन्न किया। बच्चों यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.